घर की construction करवा रहे हो और अगर ये वीडियो नहीं देखोगे तो Contractor आपको बेवकूफ बना देगा, क्योंकि आपको पता होना चाहिए आप अपने घर के लिए 10 लाख, 15 लाख, 20 लाख खर्चा कर रहे हो तो आपको वो क्या क्या करके देगा, कौन सी कंपनी की टाइल लगा के देगा, कितने तक का बाथरूम बना के देगा, आपको वायरिंग कौन सी करके देगा। तो आज की वीडियो में मैं सब क्लियर करूंगा कि Contractor के रेट क्या चल रहे हैं, खर्चा कितना आएगा और साथ ही साथ वो आपको क्या काम करके देने वाला है। ये पार्ट टू है वीडियो का, जिन्होंने पार्ट वन नहीं देखा वो डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा। तो आज हम शुरू करते हैं कि आपको ग्रेड टू का क्लास बी का घर बनाने में कितना खर्चा आएगा और क्या क्या Contractor करके देने वाला है। बीस लाख देखो, सबसे पहले ये है क्लास बी का जो घर रहता है, मतलब उसका खर्चा हमें पड़ता है अगर हजार स्क्वायर फीट का घर है, आपका जितना का भी घर हो स्क्वायर फीट का, आपको यहां डालना है पांच सौ, छह सौ, हजार, दो हजार, और रेट चल रहा है जो अठारह सौ पचास, कितना अठारह सौ पचास रुपए पर स्क्वायर फीट। आपकी स्लैब का एरिया नापा जाता है, आपकी बालकनी का एरिया नापा जाता है, आपकी गैलरी का एरिया नापा जाता है, तो टोटल करके जो बनता है वो हमारा यहां आएगा। तो आपको अठारह लाख पचास हजार रुपया लगभग खर्चा आ जाता है क्लास बी का घर बनाने में। और क्लास बी के घर में क्या क्या चूज होता है, क्या क्या क्वालिटी की चीजें यूज होती हैं, सबसे पहले वो डिजाइन करके देते हैं हमको। डिजाइन में वो आपको सरिये की डिटेल, स्ट्रक्चर की पूरी डिटेल देंगे, मतलब अर्थ के एक प्रूफ आपके कॉलम होंगे, बीम होगी, फुटिंग होगी, उसका डिजाइन देंगे, सरिया क्या क्या आना है हर जगह। फिर आपको वो डिजाइन देंगे, प्लान बना के देंगे कि आपके रूम कहाँ आएंगे, किचन कहाँ, और साइट पे आके लेआउट करके देंगे पूरा वो कि यहां यहां चूना मार लो, एक्सकवेशन करवाओ। फिर आपको वो इलेक्ट्रिक की, बिजली की पूरी डिटेल देंगे, कहाँ कहाँ वायरिंग आएगी, फर्नीचर की डिटेल देंगे कहाँ कहाँ आएगी, फिर आपको प्लम्बिंग की डिटेल देंगे कहाँ कहाँ प्लम्बिंग होगा। ये सब चीजें डिजाइन इसी रेट में इंक्लूड होता है, मतलब आपका डिजाइन पूरा इसमें आएगा। फिर आपका सिविल वर्क आता है, ये मेन चीज होती है, यहां कंफ्यूज करते हैं आपको। जो शटरिंग होगी, स्लैब की शटरिंग, कॉलम की, बीम की, सबकी शटरिंग प्लाईवुड से की जाएगी। प्लाईवुड से शटरिंग जो रहती है वो अच्छे से शटरिंग होती है, जिसमें आपकी स्लरी लीकेज नहीं होती है, अच्छे से कंक्रीट रहता है और परफेक्ट, मतलब पूरा साफ सुथरा निकलता है। तो जब प्लेट की शटरिंग होती है, जब ग्रेड ए का घर बना रहे थे वहां प्लेट की शटरिंग थी, जिन्होंने ये वीडियो देखी है वो डिस्क्रिप्शन है, इसके बाद वो भी देख लेना। फिर बात करते हैं जो स्टील एफ ई फाइव हंड्रेड यूज करेंगे, उसमें टाटा का ब्रांड रहेगा, विजैक, जिंदल। ये क्या मैं बता रहा हूं, एक Contractor था ना, उसने ये अपनी कोटेशन दी हुई है कि हम इस तरीके से घर बनाते हैं इस रेट में और आपको करके क्या देंगे। मेरे को ये अच्छा लगा, मैं आपके लिए ले आया कि Contractor इस रेट में आपको क्या क्या करके देगा, और आप इस रेट के आइडिया लगा सकते हो कि ये ये काम मिल रहा है। अगर आपके एरिया में दो हजार आपसे ले रहे हैं तो वो महंगा ले रहा है, ठीक है। फिर नेक्स्ट है कंक्रीट।
M twenty five concrete use करेगा वो आपके कॉलम में, फुटिंग में, स्लैब में, जिसमें कंक्रीट कवर भी प्रोवाइड करेगा वो। अच्छे से कंक्रीट के कवर होंगे जिससे आप हमारा स्लैब का कंक्रीट अच्छा होता है, यहाँ फुटिंग कॉलम का कंक्रीट कवर भी देगा। और सीमेंट वो यूज करेगा ओपीसी कंक्रीट के लिए और पीपीसी प्लास्टर और ब्रिक वर्क के लिए। बहुत अच्छी कंपनी का, एसीसी का, अंबुजा, जो भी कंपनी आप चूज करते हो वो इस रेट में आपको मिल जाएगा। फिर आपको डबल एसी ब्लॉक या फ्लाई एश ब्रिक देगा, इन दोनों में से रेड ब्रिक नहीं देने वाला है। आप डबल एसी ब्लॉक आपको चाहते हो डबल एसी ब्लॉक लगाना वो दे देगा, फ्लाई एश लगाना चाहते हो वो दे देगा, और सारी दीवारें पांच इंच की रहेगी, कोई दिक्कत नहीं है। जब हमने डिजाइन कर लिया, कॉलम बीम सब कुछ अच्छे से डिजाइन किया है, तो हम पांच इंच की दीवार दे देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, नौ इंच की देने की जरूरत नहीं है अगर आप चाहते हो। लेकिन बाहर की जो दीवारें हैं वो नौ इंच की दे देना, अंदर की पांच इंच की। प्लास्टर वो करके देगा, बाहर का प्लास्टर केमिकल के साथ, मतलब सीमेंट, सैंड और वाटरप्रूफिंग केमिकल, डॉक्टर फिक्सिट का, सिक्का का, किसी का भी, और अंदर का सिंपल प्लास्टर। वाटरप्रूफिंग वो करके देगा बाथरूम की, डॉक्टर फिक्सिट या सिक्का से। एटीटी करके देगा, एंटी टर्माइट ट्रीटमेंट, ये बहुत कम ठेकेदार करके देते हैं, वो आपको करके दे रहा है। और प्लिंथ बीम और फाउंडेशन में एटीटी बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। फिर है इलेक्ट्रिक वर्क, जब बिजली का काम क्या करके देगा, तारें और केबल जो वायर्स आपकी रहेंगी वो एफ आर एल एस, मतलब अच्छी क्वालिटी। जब फ्लेम रिटार्डेंट लो स्मोक हो गई तो मतलब अच्छी वायरिंग होगी, तो वायरिंग अच्छी होगी तो वो जलेगी नहीं अंदर से, जब जलेगी तो आग नहीं लगेगी। तो एफ आर एल एस सी वायरिंग आपको यूज करनी होती है, वो Contractor यूज करके दे रहा है आपको, पॉलीकैब कंपनी की, हैवल्स, एंकर, जिस कंपनी की आप चूज करते हो, इस रेट में अठारह सौ के रेट में, ठीक है। फिर जो कंड्यूट्स हैं, सॉरी स्विचेस और सॉकेट जो रहेंगे एंकर के, फिनोलेक्स, हैवल्स, किसी भी कंपनी की चूज कर लो, अच्छी क्वालिटी का आपको मिल जाएंगे। और जो कंडक्ट्स रहेंगी, पाइप रहेंगी, मतलब जो स्लैब पे आती हैं छत पे, वो सुप्रीम कंपनी की या प्रिसीजन की लगेंगी, M M S F R L S grade की। जब एम एम एस आ गया, मीडियम ग्रेड आ गया, तो बात ही खत्म हो गई, अच्छी क्वालिटी होगी। तो ये चीज भी आपको यहाँ मिलने वाली है। फिर नेक्स्ट चीज जो आपको मिलेगी, जो आपके डोर और विंडोज, ठीक है, मैं इसको थोड़ा साइड कर लेता हूँ। डोर और विंडो, जो मेन डोर रहेगा आपका चालीस एम एम का रहेगा, बहुत अच्छा दिखता है, चालीस एम एम का डोर दे रहे हैं तो अच्छी बात है। ग्रेड ए में हमें बत्तीस एम एम का मिल रहा था, तो फ्लश डोर मिलेगा और पाइन वुड का मिलेगा, अच्छी क्वालिटी का, अच्छी कंपनी का आपको डोर मिल जाएगा। विंडो आपको सब एल्यूमिनियम की विंडो लगाई जा रही है, पच्चीस एम एम उसका वो रहेगा बाहर का, और पाँच एम एम ग्लास वो रहेगा, और ये कोटेड विंडो रहेगी एल्यूमिनियम की, ये ध्यान देना। जो फ्लोरिंग और पेंटिंग आपको इस रेट में करके देगा, और लिविंग और डाइनिंग में जो फ्लोरिंग रहेगी विट्रीफाइड टाइल रहने वाली है, एक सौ पच्चीस रुपए पर स्क्वायर फीट, मतलब यहाँ एक सौ पच्चीस में आपको दो बाई छः का प्लैंक मिल जाएगा, तीन बाई छः का प्लैंक मिल जाएगा, बड़ी बड़ी टाइल्स मिल जाएंगी इटालियन मार्बल लुक में। तो ये बहुत अच्छा, इतनी अच्छी टाइल कौन देगा इस रेट में, तो इस रेट में आपको ये भी मिल जाएगा। ये हर स्टेट में यही लगभग यही रेट चल रहा है, कोई ज़्यादा आगे पीछे नहीं है। बेडरूम पचासी रुपये पर स्क्वायर फीट की टाइल आपको लगा के दे देगा। टेरेस में साठ रुपये स्क्वायर फीट की टेरेस में भी टाइलिंग करके दे रहे हैं, इस रेट में हो जाएगी, करके दे रहे हैं, मतलब आप अगर Contractor करो कहोगे तो इस रेट में हो जाता है।
और लगभग 18 लाख में ये सब चीज़ें हो जाएंगी। पार्किंग में साठ रुपये स्क्वायर फीट, स्टेयर केस में आप ग्रेनाइट लगाओ और अस्सी रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से तक। बालकनी और स्टेयर केस में रेलिंग आपको लग के लगा के दे रहे हैं, एस एस रेलिंग 2002 मतलब रेलिंग मिलेगी। लॉबी में मार्बल और ग्रेनाइट आपको मिलेगा। फॉल सीलिंग सिर्फ लॉबी और डाइनिंग एरिया में इस रेट में हो जाएगी अठारह सौ रुपये पर स्क्वायर फीट में। होम ऑटोमेशन लॉबी और डाइनिंग में रहेगा पच्चीस हजार रुपये तक, मतलब पच्चीस। होम ऑटोमेशन क्या होगा, मतलब जो फोन से आपके स्विचेस, आपके फैन चल जाएंगे, टीवी चल जाएगा, रेफ्रिजरेटर चल जाएगा, तो वो पच्चीस हजार रुपये तक होम ऑटोमेशन लगा के दे देंगे। मेन चीज हमारा खर्चा होता है हमारा किचन का, तो इसमें हमें किचन में क्या क्या मिलेगा। देखो किचन में हमें जो काउंटर टॉप रहता है, ओटा जिसे बोला जाता है, वो एक सौ अस्सी रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से आपको ग्रेनाइट लगा के देंगे, ग्लैक्सी ब्लैक का ग्रेनाइट बहुत अच्छा ब्लैक है, तो ये आप ब्रांड आप यूज कर सकते हो। इस वीडियो से आपको ये भी पता चल रहा होगा कि आपको अपने घर में कौन से ब्रांड की चीजें यूज करनी है। फिर जो टाइल्स रहेंगी, वॉल टाइल्स, वो सेरेमिक दो फुट तक लगाते हैं हम काउंटर के ऊपर, वो पचास रुपए पर स्क्वायर फीट के हिसाब से होगी। तो पचास रुपए पर स्क्वायर फीट में अच्छी मिल जाती है, सेरेमिक विट्रीफाइड भी मिल जाती है, कजारिया की कंपनी की मिल जाएगी। Kitchen sink double bowl sink आपको दे रहे हैं, एस एस तीन सौ चार ग्रेड हैंडमेड, बहुत अच्छी चीज है यार, छह सौ सात हजार रुपए की सिंक मिल रही है। फॉकेट और असेसरीज जो रहेंगी बारह हजार तक, मतलब जो भी उसमें नल नलके लगेंगे, बॉल लगेंगे, भले वो गीजर के लिए है, वाटर प्यूरिफायर के लिए है, वो बारह हजार तक होगा टोटल। इसी में उनको इंक्लूड करना पड़ेगा। आप ये नहीं बोलो कि हम जैगवार का ले लेंगे, वो एक ही बारह हजार रुपये का आ जाएगा। तो ये चीज भी इन्होंने मेंशन की है कि इतने तक आपको लेना है। मॉडुलर किचन जो आपकी बनेगी एक लाख तक बनने वाली है। ये नहीं कि आपको मॉडुलर किचन बना के दे रहे हैं contractor और आप तीन लाख रुपए की मॉडुलर किचन पसंद करो तो वो नहीं चलेगा ना। एक लाख तक जो होगी वो आपको मॉडुलर किचन अठारह सौ रुपये पर स्क्वायर फीट में मिल जाएगी। फिर जो आपका बाथरूम्स होंगे वो किस हिसाब से बनेंगे, सैनिटरी और सीपी फिटिंग, मतलब जो आपकी सीट होगी, वॉश बेसिन हो गया, ये नली नलके हो गए, ये पैंतीस हजार तक, पैंतीस हजार के अंदर का ही पसंद करना पड़ेगा आपको। सेरा, हिंदवेयर, जैगवार, ये सब कंपनी का आप चूज कर सकते हो। तो ये बाथरूम का खर्चा भी आ गया। जो पाइप रहेंगी सीपीवीसी कंपनी रहेंगी, बहुत अच्छी है सीपीवीसी पाइप। अगर कोई Contractor यूज कर रहा है तो बहुत अच्छा Contractor है, क्योंकि लोग यूपीवीसी कर देते हैं और आपको पता नहीं चलेगा। तो फिनोलेक्स, सुप्रीम, इन दोनों में से कोई चूज कर सकते हो। डेडो टाइल्स, जो दीवार पे जो बाथरूम में टाइल रहेगी वो सात फुट तक आप टाइल लगवा सकते हो साठ रुपए स्क्वायर फीट के हिसाब से, और एडिजिव के साथ वो लगाएगा Contractor. फ्लोर टाइल जो रहेगी एंटी स्किड फ्लोर टाइल लगने वाली है साठ रुपए पर स्क्वायर फीट के हिसाब से, कजारिया जॉनसन की जो भी आप चूज करते हो, और वाटर प्रूफिंग करके देगा। इसमें आपकी पैरापिट आपको वो नहीं बना के देगा, आपको मोंटी नहीं बना के देने वाला है, उसके अलग चार्जेस रहेंगे। जो स्टेयर रहेगी वो स्टेयर तक ही मतलब स्लैब तक ही आपका हो रहा है, मोंटी का अलग खर्चा होगा, पैरापिट का अलग खर्चा होगा, फिर जो सेप्टिक टैंक होगा उसका अलग खर्चा आता है, ठीक है, बाउंड्री वॉल का अलग से खर्चा आता है। तो ये 1800 स्क्वायर फीट में ये सब चीज़ें काम होती हैं। ये जो बाकी काम होंगे एक्स्ट्रा चार्जेस अलग होंगे, ये 200 रुपये स्क्वायर फीट पकड़ के चल लो आप, अगर आपको ये बाकी चीज़ें बनानी है। तो इस तरीके से हम घर का खर्चा निकाल सकते हैं कि हमें घर बनाने में कितना खर्चा आने वाला है। तो आई होप ये आपको आइडिया लग गया है कि ग्रेड बी का घर जब हम बनाते हैं तो हमें कितना खर्चा आएगा। जिन्होंने ग्रेड ए की वीडियो नहीं देखी है तो उसमें कितना खर्चा था, चौदह सौ रुपये पर स्क्वायर फीट था ना, तो उसमें क्या क्या मिलेगा उसमें मैंने डिस्क्रिप्शन में वीडियो डाल दिया है। अभी बचा ग्रेड ए का घर, ठीक है, ग्रेड ए का, तो ग्रेड सी भी हो गया, बी भी हो गया। अब ग्रेड ए का कितना खर्चा आता है, क्या क्या देते हैं वो, वो मैं अगली वीडियो बनाऊंगा अगर आप कमेंट करोगे तो। अभी मैं लेता हूं अलविदा, लेकिन प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।